Nursery और pre nursery के बच्चों को हम मैथ्स की काउंटिंग में वन का कॉन्सेप्ट कैसे क्लियर करें, ये हमारी वीडियो का टॉपिक है। बच्चे की मैथ्स की बुक लीजिए, उसके अंदर वन के आगे जो भी पिक बनी है वो दिखाइए और उससे ही इसको स्टार्ट करेंगे। अब मेरे पास साइकिल बना है तो मैं बच्चे से ये पूछूंगी कि बच्चे ये क्या है? ये साइकिल है। What is this? Cycle. और कितने साइकिल्स हैं? वन। कितने साइकिल्स हैं? वन। तो जब भी हमने वन समझाना है उसके बाद बच्चे को उसको एक फिंगर को रेज करना सिखाइए, ठीक है। ऐसे करिए उसको वन, ठीक है। बच्चे को ये समझ में आ जाएगा कि एक के लिए मुझे एक ही फिंगर को ऐसे ऊपर करना है, दिखाना है, ठीक है जी। उसके बाद जब हमने बच्चे को ये चीज़ समझा दी तो फिर हम उसको वर्कबुक की सहायता से ही वन का कॉन्सेप्ट और क्लियर करने जा रहे हैं। जैसे जो भी चीज़ एक ही होती है, जैसे कि हमारे पास सन एक ही है, तो आप बच्चे को बताएं बेटा ये सन है, सन कहाँ होता है? स्काई में। और कितने सन होते हैं? ओनली वन। कितने होते हैं? वन। अब ऐसे ही बच्चे व्हाट इज़ दिस, ये क्या है? हेड। सब बच्चों को पता होता है कि ये हेड है, तो आप बच्चे को बोलें बेटा वेयर इज़ योर हेड, वो आपको बताएगा। ये सब चीज़ें हम क्यों पूछते हैं, ये क्वेश्चन आंसर हम इसलिए करते हैं ताकि बच्चे का worksheet में या वन में उसका इंटरेस्ट क्रिएट हो। तो बच्चे से हम पूछेंगे वेयर इज़ योर हेड, बच्चे ने बता दिया। अब आप उससे पूछें how many heads do you have, आपके कितने सिर हैं, है ना। तो उसको पता है कि अब हमने उसको वन समझा दिया, तो बच्चा आपको क्या कहेगा? वन। कितने सिर हैं, कितने हेड हैं? वन। इसी तरह से मून भी एक ही होता है, तो आप बच्चे को समझाएं बच्चे ये मून है, मून हमें रात को दिखता है स्काई में, और मून भी वन होता है, ठीक है। मून कितने होते हैं? वन। अगेन उसको फिंगर से समझाइए वन। आगे देखिए ये हमारे पास बेटा माउथ है, ठीक है। आपका माउथ कहाँ है? वेयर इज़ योर माउथ, तो बच्चा बताएगा। उसके बाद आप उसको बोलें कितने माउथ हैं आपके? वन, है ना। तो बच्चे ने ऐसे कर देना है वन, ठीक है। अब देखिए उसके बाद हमारे पास ये डॉटेड लाइन है, ऐसे पूरी एक लंबी लाइन डॉट्स में लगाइए और बच्चे को स्केच पेन दे दीजिए। स्केच पेन से वो बहुत मज़े से करेगा। आप उसको बोलना कि यहाँ से बेटा ये ऐसे स्ट्रेट लाइन लगाओ, बिल्कुल सीधी। तो ये क्या है? वन। जितनी बार बच्चा लिखे आप उतनी बार ही उसको बुलवाएं, बेटू क्या लिख रहे हैं? वन। क्या लिख रहे हो बच्चे? वन। अरे ये क्या बना दिया आपने? वन। तो देखिए बच्चा बड़े इंटरेस्ट से करेगा। इसी की ही मैं आपको एक क्लासरूम डेमो आगे देने जा रही हूँ, उसमें आप देखना बच्चों ने बड़े अच्छे तरीके से इस कॉन्सेप्ट को सीखा है।
नेक्स्ट डे आप बच्चे को ऐसी वर्कशीट्स भी बना के दे सकती हैं, ठीक है जी, जिससे मैंने सन ड्रा कर दिया है और यहाँ पर डॉट्स लगा दी हैं। अगर pre nursery का बच्चा है तो आप उसको क्या करें, यहाँ पर फुल डॉट्स लगा के दें। फुल डॉट्स लगा के उसके हाथ को पीछे से सहारा दें तो और उसको यहाँ पर ऐसे ये स्ट्रेट लाइन ज्वाइन कराएं। ये क्या बन गया बेटा? वन। क्या बन गया ये? वन। धीरे धीरे अपने हाथ की पकड़ ढीले करते जाएं और बच्चा आपका लिखना स्टार्ट कर देगा। यही वर्कशीट आप nursery के बच्चों के लिए भी बना सकती हैं, लेकिन nursery के बच्चों के लिए क्या करेंगी, सिर्फ एक सिंगल डॉट लगाइए, फुल डॉट्स की जगह एक सिंगल डॉट लगाइए और बच्चे से कहना कि बेटा यहाँ से स्टार्ट करो और यहाँ पे स्टॉप करो। जब आप बच्चे को स्टॉप बोलेंगी ना तो बच्चे को पता चलेगा कि इस लाइन पर आके मुझे रुकना है, नहीं तो वो क्या करेगा, ये लाइन ऐसे ही ले जाएगा यहाँ से ऐसे। ये नहीं करना, सिंगल डॉट दीजिए और आप ध्यान रखना जैसे बच्चा यहाँ से लिखे वन, यहाँ पर पहुँचे तो आप बोलें स्टॉप। ये क्या लिख दिया बेटा? वन। अब आगे शुरू करो, यस वन स्टॉप। ठीक है, अब धीरे धीरे बच्चे को कहना कि जब आप लाइन पे आओगे ना तो आप अपने आप बोलो स्टॉप, स्टार्ट करो, बोलो स्टॉप। तो इस तरह बच्चा जो है वो आपका सिंगल डॉट से लिखना सीख जाएगा। अब आप इसमें बच्चों से ये क्वेश्चन कर सकती हैं, how many suns are there, कितने सूरज होते हैं? तो बच्चा क्या जवाब देगा? वन। क्या जवाब देगा? वन। इसी तरह से वर्कशीट नंबर टू है, किसके लिए? वन के लिए। अब हमारे जो टंग है वो एक ही होती है, तो यहाँ हमने टंग का कंसेप्ट ले लिया। यहाँ मैंने टंग बनाई है, तो आप बच्चे से पूछें बेटू what is this? This is a tongue. ये क्या है बेटा? टंग। तो फिर वैसे ही अगर pre nursery का बच्चा है तो फुल डॉट से, अगर nursery का है तो सिंगल डॉट से, प्लस उसको स्टॉप का कॉन्सेप्ट करवाएं। यहाँ पर पेंसिल रखें बेटा और यहाँ से नीचे आइए, ये क्या बन गया? वन। स्टॉप। लिखो बेटा यहाँ से यस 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 स्टॉप। बस इस तरह से आपका बच्चा बड़ी जल्दी से वन का मतलब भी समझ आएगा और फिर आप, आपको वो लिख कर भी दिखाएगा। अब इसी चीज़ को कंटिन्यू करते हुए आप क्या करेंगी, कुछ भी एग्जांपल आप दे सकती हैं। सपोज़ अब हमने यहाँ पर एक बॉल रख ली है, आप एक बॉल दिखा दीजिए, एक स्पून दिखा दीजिए, एक पेन दिखा दीजिए। बेटा how many balls are these, ये कितनी बॉल्स हैं? वन। बस इस तरह से बच्चे को वन का कॉन्सेप्ट बड़ी जल्दी से और बड़ी आसानी से समझ आ जाएगा। कमेंट सेक्शन में लिखिए आपको वर्कशीट्स कैसी लगी हैं और आपका बच्चे इस तरह से सीख पाया है या नहीं। Thank you for look at your book. बेटा वेयर इज सन? सन कहाँ बना है? शाबाश। कितने सन होते हैं? वन। अच्छा नेक्स्ट क्या है बेटा? Head. Where is your head? कितने हेड हैं आपके? How many heads do you have? One.
आगे देखो, आगे कौन सी पिक्चर है? मून। मून कितने हैं? वन। वन। ये देखो वन है ना पिक्चर बनी, तो वन।
मून कितने होते हैं स्काई में? वन होते हैं। मून कितने होते हैं? वन। आगे क्या बना है? Mouth. Where is your mouth? Yes.
कितने माउथ हैं? कितने माउथ हैं आपके?
One. One. Very good. अब आपने आज लिखना है नंबर वन, ठीक है? लिखो जरा, ये लो स्केच ले लो, स्केच से लिखो आज।
यहाँ पे लिखो, इससे लिखो।
पूरा डॉट्स को ज्वाइन करना है बेटे, ऊपर से नीचे तक सारे डॉट्स को ज्वाइन कर दो। Very good.
आगे वन, आगे वन, वेरी गुड। आगे वन, वन।
वीडियो पसंद आई है तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलिए। Thank.